इरिगेशन ओफ क्रॉप्स इरिगेशन होता है खेतों में या फिल्ड में पानी देना सिच्चाई करना ओफ क्रॉप्स जो भी फसल वगर हो गई है उसके लिए इरिगेशन सिच्चाई करना अगर पानी नहीं मिलेगा प्लांट को तो वो क्या हो जाएंगे सूख जाएंगे और फिर वो नहीं बढ़ पाएंगे और में सोर्स क्या है हमारा वाटर का रेन जिससे मोस्टली प्लांट क्या पराप करते हैं पानी इसलिए हम प्लांट को वाटर करते हैं वाटर का नाम इस पानी देते हैं अधर मेंटर कुछ और वीडियो से ता मेंटर ओ व वाटरिंग दा प्लांट इन दा फिल्ड बाइ वाटर करने के लिए पानी देने के लिए जो मैंध़र हैं कि में जहांगे when primarily सच्चाही किससे करते हैं किखिता है we canals & pipes कई बार सबस्क्राइब करते हैं कि पानी का किते है पार पानी दीद है वाटर फ्रॉम वैल्स और और अन्य तरीके हैं वाटर फ्रॉम वैल्स कुवों से हम पहले पानी देते थे फिल्ड के अंदर लेकिन आजकल कोई भी नहीं देता तूबल्स विल्यजिस में तो अशकल भी देखें तूबल्स बट अब तो समसिबल्स भी लगा दिये गए हैं बट कई जिगह पर टूबल्स भी हैं एंड टैंक्स इस यूज़ड टू इरिगेट फिल्ड्स जो फिल्ड्स में हैं उनकी इरिगेशन करने के लिए हम वैल्स का यूज़ करते हैं वैल्स का हम पहले यूज़ करते थे टूबल्स का यूज़ करते और टैंक्स का यूज़ करते हैं डैंस आर कंस्ट्रक्टेड ओन रिवर्स और जो रिवर्स होती हैं वहाँ पर क्या बना जाते हैं डैंस मना जाते हैं डैंस की बना जाते हैं डैंस सप्ला क्रोप्स रोटेशन के बारे में रीड किया इरिगेशन के बारे में रीड किया अब हम करेंगे कि जो भी हमने क्रोप्स उगाई है उसका स्टोरेज कैसे करना चाहिए और क्यों करना चाहिए after harvesting harvesting होता है कोई भी crop है फसल है वो पक कर तयार होगी उसकी जो कटाई करते हैं उसको हम बोलते हैं harvesting the crops it is very important to prevent the grains from damage damage होता है उसको खराब होने से बचाना कि जो after harvesting फसल की कटाई के बाद यह हमारा एक important part है कि हम जो grains है उनको protect कैसी रखे उनको खराब होने से कैसे बचाए it is essential to store grains for future तो क्या है उसको हमें future के लिए store करके भी तो रखना है तो इसलिए क्या उसके लिए कुछ मैतर बनाए government ने the government has taken steps to store for grains on a large scale in go-downs and warehouses तो government ने क्या किया जो हमारे grains रखे रहा है उनको future के लिए store करने के लिए government ने कुछ step उठाए कदम उठाए उनके लिए क्या बना दिये government ने go-downs और warehouses warehouses होते है कुछ हमारी बड़ी सी building होती है जो waterproof होती है जिसके अंदर किसी भी season में हम crop का जो हमारे harvesting crops है उसको हम safe रख सकते हैं food storage go-downs and warehouses should be clean and water proof जो हमारे food storage बनाए है government ने वो कैसे है water जो हमारे go-downs है और warehouses है वो कैसे है clean, saaf, सुथरे हैं and waterproof और वो waterproof हैं grains should be store in moisture free container moisture free container होता हमारा कि कई बार देखा होगा कि किसी भी चीज को हम open में रख देते हैं जैसे हम नमकीन वगरा खाते हैं एक दिन हमने open में छोड़ दिया तो वो क्या हो जाती है उसके अंदर moisture नमी हो जाती है वो CLC जाती है तो वो जो हमारे stories है वो क्या है moisture free जहां पर नमी नहीं जा सकती है ऐसे containers में उनको store किया जाता है कि उसको down के अंदर उन warehouses के अंदर आपके अंदर यह जाती है जिन से moisture free अमारी जो harvesting of crops है वो safe रहती है कर दो कर दो कर दो कर दो